जे माता दी आई ये सुनते हैं घ्यारस माता की यह कथा एक बार एक राज्य में एक राजा रहा करता था राजा बहुत ही बुद्धी मान और बलसाली था राजा सदैव अपनी प्रजा का बहुत अच्छे से ध्यान रखता था प्रजा भी अपने राजा को बहुत पसंद करती थी राजा की दो बेटियां थी राजा अपनी दोनों बेटियों से बहुत प्रेम करता था राजा की छोटी बेटी देखने में बहुत सुन्दर और आकरसर थी और राजा की बड़ी बेटी छोटी बेटी के मुकाबले थोड़ा कम सुन्दर थी राजा की छोटी बेटी ग्यारस माता की पूजा किया करती थी और सभी लोग राजा की छोटी बेटी से बहुत प्रेम करते थे और बहुत प्रसंसा किया करते थे राजा भी अपनी छोटी बेटी को बड़ी बेटी से अधिक प्रेम करता था जिस कारण राजा की बड़ी बेटी को अपनी छोटी बहन से बहुत नफरत होने लगी राजा की दोनों बेटियां जब बड़ी हो गए तब एक पडोस राज्य में रहने वाला राजकुमार राजा की बड़ी बेटी के लिए रिस्ता लेकर आया लेकिन जैसे ही उस राजकुमार की नजर राजा की छोटी बेटी पर पड़ी तो वह राजकुमार राजा की छोटी बेटी पर आकर सड़ हो गया और उससे पहली नजर में प्रेम कर बैठा उस राजकुमार ने राजा की बड़ी बेटी के साथ विवाह करने से मना कर दिया और उसने राजा से कहा कि मैं आपकी छोटी बेटी से विवाह करना चाहता हूं जिसके बाद राजा की बड़ी बेटी यह देखकर अपनी छोटी बहन से बहुत क्रोधित हो गई और राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बहन को अपना सबसे बड़ा दुस्मन मान लिया राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बहन से बदला लेने का निर्ड़य लिया जिसके लिए उसने अपनी छोटी बहन को जान से मारने का प्लान बनाया राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बहन को मारने के लिए सबसे पहले एक लड़ू में जहर मिलाकर अपनी छोटी बहन को दे दिया और उसको लड़ू खाने के लिए कहा लेकिन लड़ू खाने के बाद भी छोटी बहन को कुछ नहीं हुआ बड़ी बहन यह देखकर बहुत आश्चर्य चकित हो गई लेकिन बड़ी बहन ने हार नहीं मानी और उसने जब रात में छोटी बहन अपने कमरे में सो रही थी तब एक मटके में साप रखकर उसे कमरे में छोड़ दिया लेकिन साप भी छोटी बहन का कुछ नहीं कर पाया जिसके बाद बड़ी बहन ने अपनी छोटी बहन से कहा कि चलो हम लोग कुवे में से पानी भर कर लाते हैं जिसके लिए वह अपनी छोटी बहन को पानी भरने के बहाने कुवे के पास ले गई और उसने अपनी छोटी बहन को कुवे में धक्का दे दिया लेकिन छोटी बहन को तब भी कुछ नहीं हुआ क्योंकि हर बाद घ्यारस माता उसकी रच्छा कर रही थी और उधर बड़ी बहन अपनी सारे प्रयाशों के बाद अश्फल हो रही थी जिससे वह बहुत क्रोधित होती जा रही थी फिर उसने अपनी छोटी बहन के पास जाकर उससे खुद ही पूछा कि मेरी छोटी बहन तुमको पता है भगवान ने सबकी मृत्यू एक निश्चित समय पर लिछी हुई है और कैसे तुम्हारी मृत्यू होगी क्या यह तुम जानती हो तब छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन को बताया कि हाँ मैं तो जानती हूँ मेरी मृत्यू कैसे होगी छोटी बहन से यह सुनकर बड़ी बहन मन ही मन बहुत प्रशन होने लगी और उसने अपनी छोटी बहन से कहा कि तो मुझे अपनी मृत्यू का राज बताओ छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन से कहा कि मेरी मृत्यू तो एक तोती में है जो तोती के गले में इक हार है उससे मेरी मृत्यू होगी जब तक कोई भी ब्यक्ति तोते को मार कर वह हार अपने गले में पहनेगा तो मैं मुर्शित हो जाओंगी और जैसे ही उस हार को अपने गले से उतारेगा तो मैं वापस से जिवी थो जाओंगी अपनी छोटी बहन की मृत्यू का राज जानकर बड़ी बहन बहुत ही खुश हो गई और उसने अपनी छोटी बहन को मारने के लिए उसके पालतू तोते को ढूढ़ना सुरू कर दिया और छोटी बहन को इस बात का आभास हो गया था की कोई उसकी जान लेना चाहता है जिसके लिए वह है अपने पिताजी के पास गए और उसने अपने पिताजी से कहा की पिता जी मेरी मृत्यू के बाद आप मुझे जलाईएगा मत बलकि आप मुझे अपनी पुरानी वाली हवेली में एक पलंग में लिटा कर छोड़ दीजियेगा अपनी छोटी लड़की की यह बात सुनकर राजा बहुत आश्चर्य चकित हुए राजा ने अपनी छोटी बेटी से पूछा बेटी तुम यह क्या कह रही हो तब राजा की छोटी बेटी ने बताया पिता जी समय किसी के लिए नहीं रुका है कब क्या हो जाए किसी को कुछ पता नहीं है और फिर राजा ने अपनी छोटी बेटी से कहा की तुम ऐसी बाते क्यों कर रही हो दो तिन दिन में तो तुम्हारा विवा है लेकिन छोटी बेटी ने अपने पिता जी को ऐसा करने पर मजबूर कर दिया और उनसे बचन ले लिया राजा ने भी अपनी छोटी बेटी की बात स्विकार कर ली और दो तीन दिनों के बात जब साधी का समय आया तब राजकुमार बारात लेकर राजा के घर आया और राजकुमार और राजा की छोटी बेटी का विवाह शुरू हो गया जैसे ही राजा की छोटी बेटी राजकुमार के साथ फेरे लेना सुरू करती है उसकी बड़ी बहन अपनी छोटी बहन के कमरे में जाकर उसके तोते को पकड़ लेती है और उसको जान से मार देती है तोते के गले में जो हार था उसको अपने गले में धारण कर लेती है जैसे ही बड़ी बहन उस हार को अपने गले में धारण करती है उधर छोटी बहन सारे तीन ही फेरे ले पाती है और वहीं पर बेहोश हो कर गिर जाती है जिसके बाद राजा ने बड़े दर्ध हकिमों को बुलाया और अपनी छोटी बेटी का इलाज करने के लिए कहा राजा की बात सुनकर बैद ने छोटी बेटी को जब चेक किया तो राजा को बताया कि आपकी छोटी बेटी ना तो जिवीत है और ना ही मरी हुई है यह मैं ऐसा पहली बार देख रहा हूँ राजा ने बैद और हकीम को यह बात बाहर बताने से मना कर दिया और उनको कहा की अगर तुमने यह बात किसी को बाहर बताई तो हम तुम्हें फासी दे देंगे राजा ने अपनी छोटी बेटी को पुराने महल में ले जाकर एक पलंग पर लिटा दिया और वहाँ पर कुछ सेनिकों को तैनात कर दिया वापस अपने महल पर आ गया राजा की बड़ी बेटी अपने पिता जी के पास आई और कहने लगी की पिता जी अगर यह साधी संपन नहीं हुई तो आपकी इज़त का क्या होगा आप कहें तो मैं आपकी इज़त बचाने के लिए राजकुमार से साधी करने के लिए तैयार हूँ जिसके बाद राजा ने अपनी बड़ी बेटी की बात मान ली और राजा ने बड़ी बेटी को छोटी बेटी की कप्रे पहना कर मंड़ पर भेज दिया लेकिन राजकुमार यह जान गया की राजा की छोटी बेटी नहीं है बलकि यह राजा की बड़ी बेटी है लेकिन जब राजकुमार ने साधी करने से मना किया तो सभी लोगों ने राजकुमार को विवश करके राजा की बड़ी बेटी से बचे हुए फेरों को शंपन करा जिसके बाद राजकुमार राजा की बड़ी बेटी को अपने महल ले गया राजकुमार राजा की बड़ी बेटी से ना तो बात करता था नहीं उसको पसंद करता था और नहीं उसके आसपास भटकता था और राजकुमार ने यह फैसला लिया कि वह है अपनी प्रेमिका को धोड़ कर रहेगा और यह जान कर रहेगा कि उसके साथ हुआ क्या है एक दिन राजकुमार अपने घोड़े पर सवार होकर राजा के पुराने महल के पास पहुच गया जहां पर उसने कुछ सैनिको को देखा महल के पास पहुच कर राजकुमार ने जब महल को ध्यान से देखा तो वह समझ गया कि यह तो हमारे ससुर जी का महल है तब राजकुमार ने सैनिकु से पूछा तुम लोग यहां क्या कर रहे हो और इस महल के अंदर उस पलंग में कौन लेटा है जिसके बाद सैनिकु ने बताया कि यहां पर राजा की छोटी बेटी लेटी है यह सुनकर राजकुमार बहुत प्रशन हो गया और वह तुरन अपनी प्रेमिका के पास पहुच गया और उसकी सीवा करने लगा जैसे ही राथ हुई तो राजा की छोटी बेटी उठकर खड़ी हो गयी राजकुमार यह देखकर बहुत खुश सो गया और उसने अपनी प्रेमिका सी पूछा की तुम यहां क्या कर रही हो तुम मेरे साथ मेरे घर चलो राजा की छोटी बेटी ने राजकुमार को सारी बाते बता दी कि मेरी जान एक तोते में बसी थी और मैंने यह बात सिर्फ अपनी बड़ी बहन को बताया था और मुझे पता है कि उसने ही मुझे मारने का प्रियास किया है उसके पास एक हार है जिसको वह सुबह पहन लेती है और रात को उतार देती है जब तक वह हार को पहन ले रहती है तब तक मैं मुच्छित रहती हूँ और जैसे ही वह हार को उतार देती है तो मैं जिवीत हो जाती हूँ और जब तक मेरी बड़ी बहन के पास वह हार है तब तक मैं ऐसे ही जिवीत और मुर्छित होती रहूंगी अगर मेरी बड़ी बहन के पास जो हाथ वह मेरे हाथ लग जाए तो मैं हमेशा के लिए जिवीत हो जाऊंगी राजकुमार यह बात सुनकर राजा की छोटी बेटी के पास रहने का निल्ड़य ले लिया और उसने अपने बचे हुए सारे फेरे उस पलंग में लेती राजकुमारी की छोटी बेटी के साथ ले लिये और अपना विबाब पूर किया वहीं पर रहने भी लगा देखते ही देखते कुछ समय में राजा की छोटी बेटी और राजकुमार की पतनी पेट से हो गई एक दिन राजकुमार को किसी काम से बाहर जाना पड़ा तक छोटी बहन के पेट में बहुत तेट से दर्ध होने लगा जिसके बाद उसने ग्यारस माता का आवाहन किया जिसके बाद वहाँ पर ग्यारस माता प्रकट हुई और उन्होंने अपने भक्त के दर्ध को दूर किय और एक पुत्र की प्राप्त करवाई और वहीं पर अचानक से राजकुमार भी आ गया राजकुमार ने ग्यारस माता को देखा तो वह आश्चर यचकित हो गया और उसने तुरंत माता को प्रडाम किया और ग्यारस माता ने राजकुमार से कहा कि जब तुम्हारा पाच वर्स का बेटा हो जाए तो तुम अपनी पत्नी का हारा लाकर इसके गले में डाल देना और देखते ही देखते राजकुमार और राजा की छोटी बेटी का पुत्र पाच वर्स का हो गया राजकुमार अपने बेटे से कहता है कि बेटा मैं कुछ काम से बाहर जा रहा हूँ तुम अपनी माता का ध्यान रखना और वहां से चला जाता है राजा को बाहर निकलता देख बड़ी बहन के सैनिक देख लेते हैं और बड़ी बहन को जाकर सारी बातें बता देते हैं जिसके बाद बड़ी बहन अपनी छोटी बहन के पुत्र को वहां से उठवा लेती है और उसको मरवा देती है छोटी बेटी के पुत्र के दो टुकडे करवा देती है पहला टुकडा चक्की के पास छुपा देती है और द दुसरा टुकड़ा अपनी पलंग के नीचे रख लेती है अब ग्यारस माता भिखारी का रूप लेकर आती हैं एक भिखारी का रूप रखकर बरी बहन के पास चली जाती हैं जिसके बार वहां पर भिच्छा मांगने लगती हैं बरी बहन अपने नौकरों से कहती है कि जाकर भिच्छा दे दो लेकिन जैसे ही नौकर ग्यारस माता को भिच्छा देने के लिए आते हैं तो माता उन्हीं मना कर देती हैं और कहती हैं कि मैं तुम्हारी महरानी से ही भिच्छा लूँगी जिसके बार बड़ी बहन स्वैम ही भिच्छा देने के लिए माता की पास आती है तम माता एक विल्ली का रूप लेकर उसके कमरे में चली जाती है और वहाँ पर छोटी बेटी के पुत्र को कोई दो टुकडे को आपस में जोड देती है और उसे जिवीत कर देती है उसे वहाँ से ले जाती है राजकुमार अपने बेटे को लेकर अपनी पत्नी के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम इसका ध्यान रखना अगर तुम इस बच्चे का अच्छे से ध्यान रखोगी तो मैं तुम से बात करूंगा एक दिन राजकुमार अपने बच्चे से कहता है कि तुम मम्मी से उनके गले का हार मांग लो जिसके बाद राजकुमार का लड़का अपनी मा के पास जाता है और कहता है कि मा मुझे तुम्हारा हार चाहिए जो तुमने गले में पहन रखा है यह सुनकर पहले तो बड़ी बहन बहुत क्रोधित होती है पर उसको यह याद आता है कि राजकुमार ने कहा था कि अगर मैं इस बच्चे का ध्यान अच्छे से रखूंगी तो वह मुझसे बात करेंगे जिसके कारण वह हर बच्चे को देखती है और उसे समालती है वह तुरन हार को ले जाकर अपने पिता जी को दे देता है और तभी राजकुमार अपने बेटे को लेकर वहां से जाने लगता है और अपनी पत्नी से कहता है कि तुम हमारे लिए खाना बना कर रखना मैं साम को आकर तुम्हारे साथ खाना खाऊंगा और वह अपने बेटे को लेकर वहां से चला जाता है जिसके बाद वह राजा के पास जाता है और उनको सारी बातें बता देता है राजा अपनी बड़ी बेटी की यह करतूच सुनकर बहुत क्रोधित होते हैं और अपनी परवरिस पर ही दोस देने लगते हैं और राजकुमार को अपनी छोटी बेटी के साथ रहने के लिए आदेश देते हैं